जरीपटका पुलिस थाना अंतर्गत एक हत्या का मामला उजागर हुआ है, जहां 25 साल के युवक ने अपने नाबालिग भाई और दोस्त के साथ मिलकर अपनी अधेड़ उम्र की प्रेमिका को मौत के घाट उतारा, जिसका शव खापरखेड़ा नदी में बरामद हुआ है।
दरअसल 29 दिसंबर को न्यू इंदौरा निवासी 42 वर्षीय शीतल उके के परिजनों ने उनकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी, जिसके संज्ञान पर जरीपटका पुलिस खोजबीन में जुटी हुई थी। इसी दौरान पता चला कि शीतल का 25 वर्षीय सुनील उसरपति के साथ अवैध संबंध थे। आपको बता दें कि सुनील भूसा कंपनी के पास चल रहे निर्माण कार्य की देखरेख का काम करता है और वही रूम में रहता है। उसके साथ उसका 16 वर्षीय नाबालिग भाई और 23 वर्षीय आर्यन महतो, ये दोनों भी रहते थे। कुछ दिनों पहले सुनील ने शीतल को 5 लाख रुपए दिए थे, जिसके एवज में वह शीतल से शादी की मांग कर रहा था, लेकिन शीतल इस बात से राजी नहीं थी। गुप्त सूचना एवं खोजबीन के दौरान पता चला कि 28 दिसंबर की रात शीतल अपने प्रेमी सुनील के घर पर गई, जहां उसका साथी एवं 16 वर्षीय नाबालिग मौजूद थे। उसी दौरान शीतल और सुनील के बीच जमकर बहस हुई, जिसके बाद सुनील ने अपने साथी के साथ मिलकर शीतल का गला घोटा और फिर दोस्त और भाई की मदद से सत्तूर से उसका गला काटा और शीतल की लाश को बोरे में भरकर खापरखेड़ा नदी में फेंक दिया, जो कल दोपहर एक बजे खापरखेड़ा नदी से बरामद किया गया है। तो वहीं तीनों पर हत्या की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है और आगे की जांच पुलिस करी है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।